Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to our channel. Class 10th economics, economics का आखिरी चैप्टर Consumer Rights. कुछ बच्चे सोच रहे होंगे ये आखिरी कब से हो गया, आखिरी तो ग्लोबलाइजेशन था। तो let me tell you, class 10th economics की बुक में 5 चैप्टर हैं। उन 5 चैप्टर्स में से 4 चैप्टर सीबीएसई बोर्ड्स के जो एग्जाम दे रहे बच्चे उन लोगों को आना है, ग्लोबलाइजेशन तक चैप्टर आना है, ग्लोबलाइजेशन भी आधा दूधा आना है। अब रहा ये पांचवा चैप्टर जो बुक में है लेकिन सिलेबस में नहीं है सीबीएसई बोर्ड्स के। लेकिन एक चीज याद रखना कि दुनिया में सीबीएसई बोर्ड्स के अलावा भी दूसरी बोर्ड्स दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो उन State Boards वाले बच्चों की रिक्वेस्ट पे ये चैप्टर बनाया जा रहा है। तो I guess सभी State Boards वाले बच्चे मुस्कुरा दिए हैं। तो here it is, Consumer Rights वाला चैप्टर जो है, इस चैप्टर को डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में मैं आपको बताने वाला हूं। एक एक टॉपिक पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। यह जो video ये बेसिक Introduction है कि चैप्टर आखिरकार किस बारे में है, हम चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे एंड सब्सिक्वेंटली फिर आपको सारे टॉपिक्स एक एक करके सारे video में मिल जाएंगे। शुरू करते हैं कहानी Consumer Rights की। एक बार फिर मैं बता दे रहा हूं, आगे कोई कंफ्यूजन मत रखना। बोर्ड एग्जाम में 2023-24 में जो बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं बच्चे, उन लोगों के बोर्ड एग्जाम में ये चैप्टर नहीं आ रहा है। CBSE board, State Boards वगैरह जो जो है, तो अगर आपके सिलेबस में चैप्टर है तो बधाई हो, ये चैप्टर आप तक पहुंच गया है। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर जो है वो है Consumer Rights. फाइन। अब दो शब्द है चैप्टर के अंदर, Consumer Rights, मालूम है कंज्यूमर यानी क्या हो जाएगा, जैसे उपभोक्ता, ठीक है, उपभोक्ता मतलब कि जो उपभोग कर रहा है किसी भी चीज का, चाहे वो गुड्स हो या चाहे सर्विसेज हो। गुड्स इन द सेंस कि हमने एक दुकान पे जाके एक बिस्किट का पैकेट लिया, तो we are the consumer who is going to consume that product. अब उस बिस्किट में अगर मान लो क्या है, कुछ ऐसी चीज मिली है जिसको खाने के बाद हम खाने लायक ना बचे, तो केस क्या होगा? केस यहां पे ये होगा कि हमने तो एज अ कंज्यूमर वो कंज्यूम कर लिया जो प्रोड्यूसर ने हमें दिया। अब उसमें प्रोड्यूसर अगर कुछ मिला के दे रहा तो किसकी गलती? प्रोड्यूसर की गलती। तो प्रोड्यूसर पावरफुल पोजीशन में है, वहां पे प्रोड्यूसर पावरफुल पोजीशन में है, वो एक्सप्लॉइट कर सकता है कंज्यूमर्स को, वो कंज्यूमर्स को लॉस पहुंचा सकता है। तो एज ए कंज्यूमर अगर हम कहीं से सर्विस ले रहे हैं, गुड्स ले रहे हैं, तो और पैसे भी दे रहे हैं ऊपर से, तो ये हमारी आ, मतलब कहीं ना कहीं हमारे पार्ट पे हमें प्रोटेक्शन की जरूरत पड़ती है, हमें कुछ अधिकार चाहिए रहेंगे जिन अधिकारों की मदद से हम एक कह सकते हैं कि एक ऐसे कंज्यूमर बन पाए जिस जो एक्सप्लॉइट ना हो, जो एक्सप्लॉइट ना हो। तो वो Consumer Rights हैं, वो Consumer Rights हैं, वही सारे Consumer Rights वगैरह हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब केस ये है कि Economics की बुक में क्यों, Consumer Rights वाला चैप्टर Economics की बुक में क्यों? तो आपको एक चीज समझना होगी, हमने जो चैप्टर पढ़े development, sectors of Indian economy, money and credit, globalisation, इन सारे चैप्टर्स में अगर आपने देखा होगा तो all the sectors are revolving around economics, economy के आसपास, ठीक है। Economics सब्जेक्ट हो गया, इकोनॉमी हमारी अर्थव्यवस्था हो गई, सारे चैप्टर जो है तो इन्हीं सारे टॉपिक्स के इर्द गिर्द घूम रहे थे। अब अगर आप देखोगे ना इकोनॉमी के सेंटर में क्या है, इकोनॉमी के सेंटर में जैसे अगर आप देखोगे तो पैसा है। अब वो पैसा इकोनॉमी में कहां से आ रहा है, तो वो पैसा इकोनॉमी में आता है ट्रेड से, exchange of goods and services से। अब ये जो ट्रेड है या exchange of goods and services है, ये होता है कंज्यूमर और प्रोड्यूसर के बीच में। अब इस कंज्यूमर प्रोड्यूसर के रिलेशन में आपको कंज्यूमर को कोर में समझना होगा, आपको कंज्यूमर को एक इंपॉर्टेंट पोजीशन में रख के देखना होगा। बस उसी चीज को ध्यान में रखते हुए चैप्टर है Economics के अंदर Consumer Rights. फाइन, बहुत सारे लोगों को प्रोजेक्ट वर्क है, सीबीएसई वाले बच्चों को प्रोजेक्ट वर्क है, तो अगर आप ये video यहां तक देख रहे हो मतलब आपको मजा आ रहा है, तो वो प्रोजेक्ट वर्क के पर्सपेक्टिव से आपको चीजें समझ में आ जाएगी। अब हम आते हैं किस चीज पे, अब हम आते हैं इस फोटोग्राफ पे। इस फोटोग्राफ को देखो जरा, DU teacher gets rupees forty five thousand for flawed phone bill. एक डीयू के टीचर को गलत फोन बिल आया, ठीक है, मतलब, uh, gets forty five for flaw, uh, flawed phone bill, ठीक है, तो उनको मतलब जैसे अगर हम देखेंगे, uh, कंपनसेशन मिला पैंतालीस हजार रुपए का, ठीक है, गलत फोन बिल आ गया था इसके चलते। Consumer panel cracks down on this cell spammers, ठीक है, तो कंज्यूमर पैनल जो तो जो सेल स्पैमर्स जो फोन के साथ में स्पैमिंग वगैरह कर रहे हैं तो उनके ऊपर, अ, एक तरह से एक्शन ले रही है। Insurance firm to pay seven thousand for theft, ठीक है, चोरी हुई थी तो इंश्योरेंस फर्म जो है सात हजार रुपए पे करेगी। तो यहां आपको क्या देखने को मिल रहा है, इस फोटो को एनालाइज करोगे तो इस फोटो को आपको एनालाइज करने में समझ में आएगा कि कंज्यूमर्स के राइट्स की बात हो रही है, कंज्यूमर्स को कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से उनके राइट्स को इंश्योर किया जा रहा है, ठीक है, क्यों किया जा रहा है, कैसे किया जाता है, तो यही सारे सवालों के जवाब आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेंगे। क्या क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में, तो what we are going to study in this chapter, पहला टॉपिक होगा the consumer in the market place. तो एक वो रिलेशन समझाया कि मार्केट प्लेस में कंज्यूमर की क्या पोजीशन होती है, वल्नरेबल होता है नहीं होता है, वो सारी चीजें। दूसरा देखेंगे कंज्यूमर मूवमेंट, तो Consumer Rights जो है जैसे कोपरा एक्ट जो पास हुआ उसके बारे में कंज्यूमर्स के राइट्स होना चाहिए, लेकिन उस चीज पे कंसेंसस, उस चीज पे चेतना कैसे बिल्ड हुई वो इस टॉपिक में पढ़ते हैं हम। फिर आता है Consumer Rights स्पेसिफिकली, तो इसमें क्या-क्या Consumer Rights हैं, right to safety, right to seek redressal, और भी बहुत सारे चार पांच, मतलब पूरा चैप्टर मेनली इसी के अंदर है, क्या-क्या Consumer Rights हैं, एज ए कंज्यूमर हमारे क्या-क्या अधिकार हो सकते हैं, वो सब कुछ Consumer Rights में आएगा। और चौथा टॉपिक है taking the consumer movement forward, मतलब कि कंज्यूमर मूवमेंट जो है तो वो सिर्फ नेशनल लेवल तक सीमित नहीं है, इंटरनेशनल लेवल पे कंज्यूमर्स के लिए क्या प्रोग्राम्स है, पॉलिसीज है, ये सारा सब कुछ। तो बड़ा मजेदार चैप्टर है, इंसाइटफुल चैप्टर है, रियल लाइफ प्रैक्टिकल चैप्टर है, अच्छे से एक एक टॉपिक करके हर चीज को हम समझने वाले हैं। तो this was the Basic intro about the chapter. I hope आपको टॉपिक समझ में आ गए। नेक्स्ट video से उठाते हैं, एक एक करके सारे टॉपिक को समझते चलेंगे। चैप्टर के नोट्स वगैरह सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलते रहेंगे। यह है हमारा टेलीग्राम चैनल टीम डीएसआर, तो यहां आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक अपना ध्यान रखो, मुस्कुराते रहो। Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.